इस सेशन में आप पढ़ेंगे भिन्न का घटाना, गुणा और भाग, जोड़ना पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आपको उदास नहीं होना है, एक नई उम्मीद बना के रखना है। अगर आप कमेंट देखेंगे तो हमारे स्टूडेंट्स के जो कमेंट हैं वो बहुत ही पॉजिटिव हैं, यानी सभी को बहुत अच्छे से प्यार से समझ में आ रहा है। आप जा करके चैनल पे कोई भी कमेंट उठा के देख लीजिए, इस तरीके के बच्चों के कमेंट्स आते हैं, है ना। मतलब उनको बिल्कुल जीरो से सीखना है, एकदम शून्य से सीखना है। पहले सबसे पहले पढ़ेंगे भिन्न का घटाना। जो भी बच्चे लाइव जुड़े हैं सभी का नाम हम बोलेंगे। लगभग चार हजार बच्चे अभी लाइव देख रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा तसल्ली रखेंगे तो तुरंत नहीं। आइए, भिन्न का घटाना, जब हर बराबर हो तब कैसे करते हैं समझना। हर बराबर हो तब, जैसा कि मैं पिछली क्लास में बता चुका हूं, ऐसे अगर कहीं लिखा है तो जो नंबर ऊपर होता है इसको अंश बोलते हैं, जो नीचे होता है उसको हर बोलते हैं। यहां पर अंश क्या है कमेंट करके बताओ। आइए, हर दोनों में क्या है, सेवन है, तो एक लंबी लाइन खींच के सेवन लिख देंगे जब हर बराबर रहेगा ऐसी दशा में। अब ऊपर जो लिखा है नंबर उसको वैसे लिखेंगे वैसे चिन्ह के साथ। नाइन था, माइनस था, फाइव था, मैंने लिख दिया। कोई डाउट ना किसी को? नहीं। ये मेरा चश्मा ना बहुत अति गंदा है, इसीलिए मुझे दिख नहीं रहा, कम दिख रहा है। ठीक है, बढ़िया। नाइन से फाइव जाएगा फोर, सेवन। आया समझ में? चलो बढ़िया। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा छोटा काहे को दे रहे हैं भैया, ये जिनको ganit नहीं आती ना और उम्र ज़्यादा हो चुकी है, ये बिल्कुल गुप्त रोग जैसे हो गया है, उन्हीं के लिए है ये। जिनको आती हो तो कहीं भी पढ़ लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बात ना करते हुए। इसको तो आप लोग कर ही लेंगे। सबसे पहले एक बड़ी लाइन खींचेंगे, जो बराबर वाला नंबर है उसको लिखेंगे ऐसे, फिर पहली भिन्न का जो हर है उसको लिखेंगे यानी इक्कीस, माइनस का चिन्ह है तो माइनस, दूसरी भिन्न का हर अठारह तीन इक्कीस होता है, इसको घटाएंगे तो थ्री आएगा, ये थर्टीन। अभी इनको हम कहीं भी सरल नहीं करेंगे, जो सरल करने लायक हैं भी, ठीक है। आगे बढ़ें, इनको इतना लिख लो फटाफट। सुजल प्रजापति, गीता वर्मा, रोहित कुमार, अमन कुमार, प्रियंका सिंह, पूजा मिश्रा, लवकुश, शोभित, सबका कमेंट आ रहा है।
अभी इनको हम कहीं भी चल भैया, इसका आंसर कौन बताएगा? मोनिका वर्मा, सूरज सिंह, महबूबी बेगम, अर्चना यादव, अंजलि राव, साक्षी, साधना भारती, अलीसा खान, देव गौतम। ये नाम इसलिए बोल रहे हैं कि इनको लगे कि हाँ लाइव चल रहा है, नहीं तो कहते हैं तो वीडियो दे दिए, कहाँ पड़े हैं, बासी हो गया है, खट्टा लग रहा है। चलो देखो ताज़ा है। ये कैमरा रीस्टार्ट हो जा रहा है यार, ये मेरा ये भी रीस्टार्ट हो जाता है, एक मैं ही हूँ जो स्टार्ट रहता हूँ। चलो देखो ठीक है, आओ। सबसे पहले क्या करते हैं साथियों, अगर दो पद हैं तो हम क्रॉस मल्टीपल भी कर सकते हैं जो पहले सीखे हैं, ठीक है। तो तेरह का सात में गुणा होगा तेरह सत्ते इक्यानवे, माइनस पाँच का ग्यारह में होगा पचपन और पाँच सत्ते पैंतीस, क्रॉस मल्टीपल। कोई डाउट नहीं ना? चलो इनको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। 91 से आप 55 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये आएगा 6, घटाना सबको आता है। हम्म, 36 अपान 35, ये क्या होगा आंसर? कोई डाउट ना किसी को, फटाफट छाप लो भैया। चलो कोई दिक्कत नहीं ना? चलो बढ़िया। देखिए जिनको भी ganit नहीं आती है, कहीं से भी उम्मीद छोड़ चुके हैं, हम पूरी गारंटी लेते हैं उनको सिखाने की, बशर्ते वो गारंटी लें कि हम सीखेंगे बस। अगर आप भी इस बीमारी के मारे हैं तो आप सही जगह आ गए। आइए, हम ये नहीं कहेंगे कि तुम्हें ये नहीं आता तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम सिर्फ जनगणना के लिए पैदा हुए हो, ऐसी बात नहीं है। आएगा आपको, आएगा, कभी भी आ सकता है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, कभी भी सीख सकते हो, पचास साल में भी आप सीख सकते हो, कोई बात नहीं। आइए इनका भी क्रॉस मल्टीपल करेंगे, ऐसे 23 का करेंगे 13 में, ठीक है। तो कर लीजिए 23 का 13 में, भाई तेरह तिया उनतालीस, हासिल कितना आवा तीन, और तेरह दूना छब्बीस, तीन उनतीस, यानी टू नाइन नाइन ये लिख दिया, माइनस, ठीक, पंद्रह का गुणा ग्यारह में करोगे तो पंद्रह कम पंद्रह का पांच हासिल एक, पंद्रह कम पंद्रह एक सोलह, हो गया पहला स्टेप। मैंने क्या किया दिखा देता हूं तुम्हें, मोटा मोटा देखो। सबसे पहले मैंने इनका गुणा किया, ये 299 आया, ठीक। दूसरे स्टेप पर मैंने 11 का 15 में गुणा किया तो ये 165 आया। बढ़िया, इतना समझ में आवा, तसल्ली है सबका। चलो अब 15 का गुणा 13 में करेंगे, ठीक है। तो 15 तिया 45 का 5, हाफिल आया 4, 15 एकम 15, 15 4 उन्नीस, घटा ला भैया, बढ़िया है ना, कोई दिक्कत नहीं। हम्म, घटा लेंगे ना। कोई कह रहा 50 साल में सीख के क्या करेंगे, 50 साल में सीख के अपने बेटवा के बेटवा पढ़ाएंगे, यानी पोता नाती जिन्हें बोलते हैं। हैं हमारे यहाँ ऐसे भी बुजुर्ग जिनका आशीर्वाद है हमारे ऊपर, इसीलिए हम पढ़ा रहे हैं। वो भी सीखते हैं, बड़े बुजुर्ग भी सीखते हैं, अपने बच्चों को सिखाते हैं, क्योंकि उनके ज़माने में ये सब नहीं था, कहते हैं, है ना। जोड़ घटाना तो था ही, अब जो कुछ चीज़ें जुड़ी हैं math में नई पिछले 20-30 साल में, वो सब नहीं था। आगे बढ़ें, देखो अगर इनको घटाना है बिना कलम के कैसे घटाएंगे। इसको मान लो 300 है, ठीक है, 300 है। अब अगर हम 300 में से 150 घटाएं तो कितना आएगा भाई? इसको 150 मान लो, इसको 300 मान लो, तो कितना आता? 150 आता। 150 दूना 300 होता है, 150 आता ना। लेकिन ये एक कम था, एक कम था तो क्या होगा, घटाने पर एक कम आता ना, मतलब 149 आता ना। 149 में 15 जोड़ो, अरे 150 में 15 जोड़ोगे 165, 164 आएगा क्या? घटा के बताओ कितना आएगा? 164, 64 तो नहीं आना चाहिए यार, 134 आएगा शायद समथिंग। देखो 165, मेरा लॉजिक थोड़ा गड़बड़ निकला शायद, हर जगह नहीं लगता। वन वन थ्री फोर कितना आएगा? One three four, one three four one nine five, ठीक है, बस हो गया, यहीं छोड़ देंगे। लिख लीजिए फटाफट। नेहा यादव समझ में आ रहा है? काजल सिंह, अमन केसरवानी, काजल सिंह आर्या। क्लास का टाइम रात 9 से 9:40। सभी जितने भी बंदे जुड़े हैं, जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं, सेशन को लाइक करें, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। डेली फ्री क्लास की अपडेट के लिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करें, क्योंकि इस पर क्लास का लिंक भेजा जाता है। किसी दिन अगर छुट्टी है या स्पेशल क्लास है या क्लास का समय चेंज होता है तो सारी अपडेट टेलीग्राम पे आती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको टेलीग्राम जरूर रखना चाहिए। ये भी व्हाट्सएप की तरह चैटिंग मैसेंजर ऐप है, जैसे उसमें आप चैटिंग वेटिंग करते हैं, बाबू सोना को देखते दिखाते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, सब कुछ इसमें होता है।
इसका बिना पैसे के प्रचार कर दूं तो मैं आपको इसकी खासियत बता दूं। व्हाट्सएप पे कोई ऐसा फीचर नहीं है कि आप लगा दो तो कोई कोई आपको कॉल ना कर पाए या आपका कोई नंबर ना देख पाए, इसमें ऐसा होता है। व्हाट्सएप ने अभी हाल ही में अपडेट किया है, आप साइलेंट कर सकते हैं अननोन कॉल, लेकिन ऐसा नहीं कर सकते कि आपको कोई कॉल ना करे, है ना, समझ रहे हो। इसमें अगर आप सेटिंग प्राइवेसी लगा दो तो आपको कोई फोन कर ही नहीं पाएगा। अगर आपने वीडियो कॉल बंद कर दिया, वीडियो कॉल नहीं कर पाएगा। बहुत सारी चीजें होती हैं इनमें, देखना एक बार। और पढ़ाई वाला तो हम भेजते हैं। हाँ, जो बैच चल रही है इसको सिर्फ लाइव देख सकते हैं। अगर आप रिकॉर्डेड देखना चाहें कि मुझे लाइव नहीं देखना, टाइम नहीं है, कभी भी किसी भी समय देखना चाहें तो आप PVR study app download करके फुल कोर्स ले सकते हैं। बाकी यूट्यूब पर हम पूरा फ्री पढ़ाएंगे। याद रहे, जो बच्चे पेमेंट करके कोर्स लेते हैं एप्लीकेशन में, वो सारा कंटेंट यहाँ फ्री पढ़ाने की कोशिश करेंगे हम, लेकिन आप इसमें सिर्फ लाइव देख पाएंगे। याद रखें, ये बात को मत भूलना, लाइव देख पाएंगे, रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा। सारा वीडियो नहीं मिलेगा, कुछ मिल जाएगा ललचाने के लिए। इसको कर लेंगे, हम्म, कोई परेशानी नहीं ना। चलिए अब इनका भी क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीपल करेंगे। क्रॉस मल्टीपल मैंने दो बार बता दिया, अब हम करेंगे एलसीएम मेथड, ठीक है। पांच और छह का एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, तीस। फाइव एंड सिक्स का एलसीएम कितना होगा, तीस। अब आपको एलसीएम लेना नहीं आता तो भैया एक काम पहले पढ़ा चुका ही, पीछे क्लास देखना। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे। एलसीएम तीस, पहली भिन्न का हर कितना है बताओ, फर्स्ट फ्रैक्शन का डेनोमिनेटर कितना है? अरे वह नीचे वाला, नीचे वाला नंबर मतलब ये, ठीक, कितना है सिक्स, तो छह पंचे तीस, कितना आया पांच ना, भागफल पांच आया। अब उस पांच को पकड़िए और अंश में गुणा करिए, पांच का पच्चीस में गुणा करेंगे एक सौ पच्चीस, बीच में माइनस तो माइनस हो गया पहला स्टेप। दूसरे भिन्न में आ जाओ, जो एलसीएम आया था उसमें यानी तीस में दूसरी भिन्न के हरफे यानी पांच से भाग करिए, पांच से भाग करोगे इसमें तो छह आएगा, और छह का गुणा करोगे इक्कीस में एक सौ छब्बीस। भाई साहब माइनस एक बटा तीस आएगा हो, उल्टा कटे ना। हम्म, किसी को कोई दिक्कत? प्रियंका भरद्वाज समझ में आ रहा है? सूरज सिंह, अर्चना यादव, शालिनी यादव, बढ़िया है। चलो भैया, अगर अगर तो का लोग का बहिनों नहीं समझ में आता है ना, तब तो का ब्रह्म सिखा सका थे, बाकी क्यों नहीं। कैसे इससे नीचे हम नहीं देखे कि कोई पढ़ाता हो। और एक थोड़ी अपनी भी अगर तारीफ कर लें तो आप देखोगे यूट्यूब पर अगर किसी चैनल में पाँच सात लाख बच्चे जुड़े हैं तो वो ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ाता है, बड़ा बेइज्जती महसूस होता है, है ना। हमारे घर परिवार वाले भैया भाभी फलानी हमारे लोग सब ताना मारते हैं, करियाते हैं, जोड़ घटाना हमेशा पढ़ाता है, को कुछ आता नहीं, अरे फलाने रिश्ते उश्ते आ रहे हैं, बड़ी बेइज्जती होती सब देख के, ये सब क्या करता है यूट्यूब पे। समझ रहे हो कि नहीं? तुम्हें नहीं लगता है कि और हाई फाई पढ़ाएं कुछ बढ़िया, देखने वाले को लगे कि हाँ पढ़ा लिखा लड़का है। जरूरत समझिए लोगों की सर, जरूरत। आइए इनको कैसे करेंगे, इसमें भी एलसीएम मेथड। पहले इलेवन एंड एट का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, एटी एट, है ना। अब क्या होगा, जो एलसीएम आया है उसमें पहली भिन्न के हरफे भाग करेंगे। पहली भिन्न का हर का क्या है भैया, पहली भिन्न ये है, हर क्या इलेवन, इलेवन से आप एटी एट को भाग करोगे तो कितना आएगा पता है? वो तो सबका पता है, लेकिन बतावत नहीं तो लोग। भागफल कितना आया? हम्म, कितना आया? आठ। आइए देखिए कितना आया, आठ। तो जो आठ आया उसका क्या करेंगे, पहली भिन्न के अंश में गुणा करेंगे, यानी उनतीस में क्या करेंगे, गुणा करेंगे आठ का, ठीक है। तो आठ नवा बहत्तर, हासिल कितना सात, आठ दूना सोलह, सोलह चार बीस, तीन तेईस, भैया दो सौ बत्तीस हवा हो माइनस, वही प्रक्रिया आगे भी बढ़ेंगे। ग्यारह से भाग किया था तो आठ आया था, आठ का गुणा किया, अब आठ से भाग करोगे तो ग्यारह आएगा, ठीक है। एलसीएम यानी अट्ठासी में दूसर की भिन्न के हर यानी आठ से भाग करोगे तो ग्यारह आएगा। ग्यारह का पच्चीस में गुणा करोगे, घटा लीजिए इनको, जो आएगा माइनस में आएगा, ठीक है।
माइनस तिरालीस आएगा, करके देखिए, नोट कर लीजिए फटाफट। माइनस में आएगा, उल्टा घट रहा है। विवेक सिंह बाबू क्लास का क्या नाम है पता है आपको? जीरो लेवल बेसिक ganit ना। तो इसमें क्या लगता है तुमको ssc सीजीएल वाला पढ़ाएंगे? हम्म, जैसे नाम वैसे काम, लोगों की उम्मीदें पूरा होनी चाहिए। ये तो हो गया दो पद वाला। जब तीन पद या उससे अधिक हो तो कैसे करेंगे? ठीक है, कोई कह रहा कैसे पहचानेंगे कि असमान है? भैया हो तो का ना पता है, यहाँ देखा, यहाँ पांच है, यहाँ सात है, असमान मतलब दोनों एक है नहीं है ना? हम्म, समान वाला देखो, देखो यूं सात है, यूं सात है, ये क्या है? समान है कि नहीं? अब ये भी बताना पड़ेगा। हम्म, देखो यहाँ पे थर्टीन है, यहाँ भी थर्टीन है, दोनों सेम गिनती है, मतलब हर समान है। ठीक है, और एम देखो, एम नहीं है, पांच यहाँ है, यहाँ पांच नहीं है, तो क्या है? असमान है। आइए अब आगे एक नया बैच इसका फिर से लेके आ रहे हैं। हमें लगता है कि यूट्यूब पे आप लोग देखोगे नहीं, हजम नहीं होती आप लोग को, यूट्यूब पे देखवे नहीं करते हो। चलो देखो इसमें क्या करेंगे, इसमें हर समान है, अगर हर समान है, पद कितने भी हैं तो तरीका वही है पुराना वाला। लंबा फलाइन खींचो, जो हर में गिनती थी लिख लिया, सभी गिनती को वैसे लिख दिया जैसे थे। ठीक है, देखो आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, अगर हम ये बैच यूट्यूब पे आगे ना बढ़ाएं, बंद कर देंगे, तो फिर ये मत कहना कि आप नहीं चला रहे हैं। मानता हूं अभी त्यौहार था, ठीक है, कुछ थोड़ा मोड़ा बच्चे कम है, लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं। अब यहां पर एक चीज समझना है, जो माइनस माइनस गिनती होगी वो जुड़ जाएगी, ठीक है, प्लस प्लस भी जुड़ जाएगी। तो ये माइनस सत्रह है, माइनस नौ है, और ये प्लस का इकतीस है, तो माइनस सत्रह में माइनस नौ जुड़ेगा। तो साथी मेरे आप जोड़ लो, सत्रह तीन बीस छः छब्बीस, माइनस छब्बीस आएगा, ठीक है, बटा बारह। इनको घटाओगे पांच बटा बारह आएगा। कितना आएगा? पांच बटा बारह। लिख लीजिए।
लिख लिए, आगे बढ़े। चल भैया आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें भी सेम तरीका है, पहले एक बड़ी सी लाइन खींचोगे, 14 हर में था उसको ऐसे लिख दिए, ठीक। हम्म, ऊपर 48 था, माइनस थर्टी सेवन माइनस इलेवन। अब क्या करेंगे, जो माइनस माइनस नंबर है वो जुड़ जाएगा, तो 37 में 11 जुड़ेगा। भाई साहब 37 में 11 का मतलब जाना था सब भाई कितना होए, सैंतीस दस सैतालीस होता है और एक जोड़ देबा अड़तालीस, यानी दोनों हो जी हैं बराबर। जीरो बटा चौदह मतलब बराबर कुल मिला के सुनना आ जाए, सब सब गड़बड़। लिख लो भैया, छाप लो। अब देखिए जब हर असमान हो, अब ये मत कहना असमान कैसे जानेंगे, ऐसे आंख खोलना दोनों, चश्मा लगाया हो तो ऐसे रखना, ऐसे फिर देखना। देखो यहाँ पांच है, यहाँ सात है, अलग अलग है ना। हम्म, यहाँ तीन है, सब अलग अलग है ना, असमान है ना फिर। हम्म, चलो बुरा नहीं मानना, ऐसे बोल देते हैं, थोड़ा मोड़ा सुनना चाहिए। चलो तो सबसे पहले दिए गए हर में जो नंबर है उनका एलसीएम करेंगे, ठीक है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो तीन, सात और पांच का एलसीएम करेंगे, तो पांच तीन पंद्रह सत्ते एक सौ पांच। अब तू लोग का एलसीएम करे आवे के चाहिए, हमका आवत रहा तो हम लिख दें डायरेक्ट, अगर तो का नहीं आवत बात है एका करा, एका एका कहला यहाँ से एलसीएम निकाला कितना है एक सौ पांच। हम्म, अब पहली भिन्न के हर से एलसीएम में करेंगे भाग। पहली भिन्न का हर क्या है कमेंट करके बताओ, सभी देखें, कुछ देख भी रहे हो बस हम ऐसे चिल्ला ही जा रहे हैं। हम्म, जवाब दीजिए।
कितना? सबसे पहले कोई बताया एनीवन? काजल ने आंसर भी बता दिया है। अंजलि राव, बहुत अच्छा। इरफान हुसैन, अरविंद यादव, पाँच है। पाँच से देखिए क्या करना है, भाग करना है 105 में। सीधा सा आप एक काम करो, पाँच को छोड़ दो, बाकी बचे का गुणा कर लो। सात त्रिक इक्कीस, यानी इक्कीस आएगा। ठीक है, इसको छोड़ के का गुणा करो, इक्कीस आ रहा है ना, तो पाँच से भाग करोगे इक्कीस आएगा। इक्कीस का चौवालीस में गुणा करना है भाई, मल्टीपल करो फटाफट, कितना आएगा? हम्म, इक्कीस चौका चौरासी का चार, हाफिल आया आठ, इक्कीस चौका चौरासी और आठ जोड़ोगे चौरासी छह नब्बे दो बानवे, नौ सौ चौबीस आएगा। देखो फिर माइनस, फिर वही प्रक्रिया करेंगे, गिनती थोड़ी बड़ी बड़ी हो गई, थोड़ा दरबर पड़ रही है। अगला देखो, सही है ना, गुड़ा उड़ा बता देना कहीं मिस्टेक होगा तो। फिर सात से भाग करोगे एलसीएम में तो पैंतीस आएगा, पैंतीस का बत्तीस में गुणा करिए कितना आएगा? मिस्टर विवेक जी जवाब दीजिए फटाफट। बत्तीस का पैंतीस में गुणा करोगे, देखो एक ट्रिक बताया था आपको गुणा वाली, आओ चलो यहाँ लगे हाथ उसको भी दिखा देता हूं। देखो हमें गुणा उड़ा करना नहीं आता है तो क्या कर पता है तो का देखा इधर ट्रिक ये थी कि मान लो हमें टेबल नहीं आता है, पहले किनारे किनारे का गुणा करेंगे, पांच दूना दस, हाफिल आया एक, ठीक। तिरछा गुणा करिए, पांच तीन पंद्रह, तीन दूना छः, पंद्रह छः इक्कीस, सही बोल रहा हूं ना, पंद्रह पांच बीस एक इक्कीस। अब इक्कीस और हिया एक हासिल आया था बाईस, हासिल अब आया दो, इनका किनारे किनारे गुणा करो, तीन त्रिका नौ और दो ग्यारह, कितना है भैया ग्यारह सौ बीस, कितना हुआ ग्यारह सौ बीस। हम्म भाई साहब हमारा तो कुछ अलग होता है का, तुम लोग के कुछ और होता है का? अब ये कहा जाएगा पांच सते, भाई क्या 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 हुआ, एक मिनट, पंद्रह से करना था ना यार ये, एक मिनट रुको, सात से भाग करोगे तो पंद्रह आएगा, पैंतीस नहीं आएगा, यहाँ पे कुछ गड़बड़, एक मिनट रुको, पैंतीस से नहीं करना है, पैंतीस से तो अब करना रहेगा आगे, यहाँ पे रुकिए, थोड़ा ज्यादा शॉर्टकट के चक्कर में कुछ छूट गया। देखिए जो दूसरी वाली भिन्न है उसके हर पे भाग करेंगे, यानी सात से जब आप भाग करोगे तो पंद्रह आएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच होता है ना, पंद्रह का बत्तीस में गुणा करोगे पहले, पंद्रह का, पैंतीस का तो तेरह में करेंगे बाद में, ठीक है।
यही देखो, यही बोल रहा था मैं, थोड़ा जल्दबाजी नहीं। तो बत्तीस का गुणा पंद्रह में करिए, अगर स्टेप बाय स्टेप समझेंगे समझ में आएगा। पंद्रह दूना तीस, हाफिल तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन अड़तालीस, ये आएगा चार सौ अस्सी। अगला तीसरे भिन्न में आ जाओ, अब तीसरे भिन्न में आ जाओ। जिनको ganit सीखना है सिर्फ वही यहाँ पे रुक पाएंगे, बाकी यहाँ जो ऐसे मजा लेने आए थे वो चले जाएंगे। अब जब तीन से भाग करोगे 105 को, तीन से 105 यानी एलसीएम में भाग करेंगे तो कितना आएगा पता है? पैंतीस आएगा। पैंतीस का तेरह में गुणा करिए, पैंतीस का तेरह में गुणा करिए तो तेरह पचे कितना होगा? पैंसठ होता है। थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, हाफिल आया छः और तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस एक चालीस और पाँच पैंतालीस ना, चार सौ पचपन। ये हुई पूरी कहानी, ठीक है, सही है। अब देखो माइनस माइनस जुड़ेगा, माइनस माइनस जुड़ेगा भाई, तो 455 में आप 480 जोड़ोगे, 455 में 480 जोड़ोगे, आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक और चार चार आठ एक नौ, नौ सौ पैंतीस आएगा। फाइनली 924 माइनस नौ सौ पैंतीस बटा आएगा 105। अगर ये 25 होता तो घटाने पर 10 आता, लेकिन ये 24 है तो घटाने पे 11 आएगा, माइनस ग्यारह बटा एक सौ पाँच लिख लीजिए, छापिए। मिस्टर मानस आप जुड़े हो चले गए ये बताओ? आपका जवाब मैं पहले देना चाहता था लेकिन थोड़ा बिजी था। ये कह रहे हैं यूट्यूब वाली क्लास लोगों को आकर्षित करने के लिए है, एप्लीकेशन में कोर्स बेचने के लिए है। मानस जी आप मेरी एक छोटी सी बात मान लो, भारत का पूरा एजुकेशन सिस्टम फ्री हो जाएगा, लेकिन अगर दम है आपके अंदर तो चैलेंज है। पता है क्या, हमारे यहाँ आधा दर्जन से अधिक लोग काम करते हैं, work, comment reply, call, WhatsApp, content manage आदि आदि बहुत सारा काम। अगर आप आठ घंटे वर्क करो घर से ऑनलाइन, यहाँ आना भी नहीं, हम सब फ्री कर देंगे। और आपके जैसे अगर होनहार दस बीस बच्चे मिल जाएं कि जो आठ आठ दस दस घंटे इंस्टीट्यूट में वर्क करें फ्री, कोई सैलरी नहीं, कोई पैसा नहीं लेंगे, हम इंस्टीट्यूट के लिए फ्री काम करेंगे दस दस घंटे, बोलो वो है दम, सारा सिस्टम फ्री हो जाए, कर सकते हो?
नहीं कर सकते हो तो बहुत ज़्यादा मुंह नहीं फैलाना चाहिए, कोई मतलब नहीं, समझ रहे हो ना। अगर एक घंटे भी कोई कहीं टाइम देता है तो कुछ चाहता है, कुछ उम्मीद होती है। और जो यहाँ पे हमारी पूरी टीम लगी है वो क्या तुमको लगता है आसमान से आई है? हाँ, स्वर्ग से नहीं उतरी जमीन पे, वो जमीन पे ही पैदा हुई थी। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ समझिए और आगे बढ़िए, ठीक है। फालतू मतलब नहीं है। कोई भी इसमें है बताइए, हमारे यहाँ बहुत सारा काम है, कम से कम सौ लोग की जरूरत है, लेकिन सैलरी नहीं दे पाते इसलिए सौ लोग को नहीं रख रहे। तुम्हें लगता होगा कि ये तो सिर्फ Basic math यूट्यूब पे चलाते हैं, दूसरी क्लास का मतलब है। बहुत से लोग कहते हैं यूट्यूब पे वीडियो डालने में लोगों की क्या जरूरत है, रिकॉर्ड किया डाल दिया, आंख बाहर निकल जाएगी सेटअप बनाने में। ये जो फुल एचडी क्वालिटी में लाइव देख रहे हो ना, एक बार जमीन पे उतरना देखना कैसे आता है ये लाइव, क्या क्या लगता है इसमें, समझ रहे हो? हम्म, पिछले तीन साल से लोन कराया था, अब जाके खत्म हुआ है। तो आगे बढ़े, आन के मुंह में मिर्चा भी मीठा लगता है भैया, इसको देख लो प्यार से, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े। ये बैच यूट्यूब पर टोटल फ्री आएगा, बिल्कुल मैंने प्रॉमिस किया है, लेकिन आप इसे सिर्फ लाइव देख पाएंगे। लाइव खत्म होने के बाद इसके सारे पार्ट यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। लाइव खत्म होने के बाद इसके सारे पार्ट यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। इसको कितने लोग कर लेंगे बताइए, कितने लोग पढ़ लेंगे, मतलब कितने लोग कर लेंगे इसको? क्लास खत्म नहीं हुई अभी, क्लास अभी आगे चलेगी। अरे यार घटाना गुणा भाग अभी सब कुछ है, इसको आप होमवर्क करोगे। आगे बढ़ो फटाफट, इसमें बहुत कुछ है आज, नहीं तो टाइम ओवर हो जाएगा। ये होमवर्क है, स्क्रीनशॉट लो फट से। भिन्न का गुणा घटाना हो गया। गुणा में हर अंश बराबर हो या ना हो, कुछ भी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये बहुत आगे बढ़ चुके हैं, इनमें जाति बिरादरी से कोई मतलब नहीं। देखो कैसे इनमें ऊपर का ऊपर गुणा हो जाता है, नीचे का नीचे हो जाता है। अभी हम आपको पहले स्टेप में बता रहे हैं तो हम सिंप्लीफाई करना बिल्कुल नहीं बताएंगे, नहीं तो ये नीचे ऊपर कट भी सकते हैं, छोटे हो सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। पहले तो ऐसे गुणा करेंगे, चार नवाई छत्तीस, ग्यारह फतेह सतहत्तर, हो गया आंसर। ठीक है।
आइए आगे, आठ सते छप्पन और नौ पचे पैंतालीस। समझ में आया? ऊपर का ऊपर गुणा कर लेना है, नीचे का नीचे, बस गुणा में यही करना है, सिर्फ और सिर्फ ऐसे सीधा सीधा ऐसे, चाहे इधर का इधर करो इधर का इधर, कोई फर्क नहीं पड़ता। नौ का पांच में करोगे, पांच का नौ में करोगे, पैंतालीस ही आएगा। इसमें भी ऐसे होगा। देखिए अभी हम आपको सरलीकरण करना नहीं बता रहे हैं, नहीं तो इनको काटेंगे तीन सते इक्कीस, तीन छंग अठारह, सात बटा छह आएगा, छोटा हो जाएगा, लेकिन हम ऐसा अभी नहीं करेंगे, ठीक है। इनका गुणा कर लेंगे, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, एक तेईस, ये एक सौ अस्सी, ठीक है। अभी हम सरल नहीं कर रहे हैं। इसको मुझे बताओ फट से कितना आएगा, हर कोई बताएगा, जल्दी करें, चलें कितना आएगा। साधना, ये क्लास का टाइम है रात के नौ से नौ चालीस तक। सुजल प्रजापति, ब्लॉक किया जाता बहुत जल्दी, जल्दी करें, आंसर बताएं। क्लास का टाइम नौ से नौ चालीस। सारे वीडियो यूट्यूब पर बाद में नहीं मिलेंगे, याद रखना। अगर सीखना है तो लाइव देखिए, अगर आप लाइव नहीं देखेंगे इनकी रिकॉर्डिंग वीडियो बाद में यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। बहुत अच्छा, आइए अब थोड़ा एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम math पढ़ा नहीं रहे बल्कि सिखा रहे हैं। ऐसे कैंडिडेट, ऐसे बच्चे नहीं, ऐसे बच्चे वाले भी। देखो बच्चे और बच्चे वालों में अंतर है, तो हमारी क्लास में बच्चे कम बच्चे वाले ज़्यादा होते हैं। हम्म, समझ रहे हो कि नहीं? तो उनको हम सिखाते हैं बिल्कुल शून्य से, स्टेप बाय स्टेप। अब तक हम क्या सीख रहे थे कि दो दो पद थे उनको गुणा कर लेते थे। अब एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे। अब अगर नीचे ऊपर कोई भी कॉमन फैक्टर है तो उनको डिवाइड कर देंगे, नीचे नहीं है तो अगल बगल पड़ोसी पड़ोसन में देख लेंगे। देखो कैसे, ये गिनती ऊपर की है तो इससे नीचे वाला जो है कोई भी नंबर डिवाइड हो सकता है, चाहे इसमें चाहे इसमें चाहे इसमें, किसी में भी, ठीक है। जरूरी नहीं है कि बारह जो है पैंतीस ये डिवाइड होगा आपस में, इससे नहीं होगा। नीचे होना चाहिए मतलब हर में बस, यानी एक अंश से एक जो हर है वो डिवाइड हो जाएगा। जैसे यहाँ देखो, तीन चौक बारह और तीन त्रिका नौ।
ठीक है, फोर से ये डिवाइड हो जाएगा, फोर वन जा फोर, देखो ऊपर सिर्फ वन बचा, फोर टू जा बारह आया, ठीक। ये फिर यहाँ डिवाइड हो जाएगा, चार दूना आठ, चार तीन बारह, समझना। ऊपर यहाँ वन बचा है, यहाँ सेवन है, यहाँ टू है, यहाँ पे पैंतीस है, तीन है, तीन है। फाइनल में एक बार फिर से लिख दूं साफ साफ करके। अब ये कोई भी आपस में क्या होंगे, कुछ नहीं होंगे अब, है ना। सात दूना चौदह, ऊपर का गुणा हो गया, नीचे का करिए, तीन त्रिका नौ, नौ पचे पैंतालीस, हाफिल चार, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस तीन तीस एक इकतीस, कितना आएगा तीन सौ पंद्रह। कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना? आगे बढ़े। कोई कह रहा है गलत है, अभी तुम्हें नींद लग रही थी ना, इसीलिए तुम्हें गलत दिख रहा है, अभी तुमको नींद आ रही थी ना। देखो सबसे पहले तीन से डिवाइड किया, तीन चौक बारह, तीन त्रिक का नौ, ठीक। फिर हमने क्या किया, चार से इसको डिवाइड किया, चार एक कम चार, ये बारह चौक अड़तालीस, फिर चार दूना आठ, चार तीन बारह, नौ पचे पैंतालीस, हाँ फिर चार, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस तीन तीन इकतीस, ठीक है। भाई कहाँ गलत कर दिए यार, ये तो बताओ कहाँ, बिना सिर पैर के काहे बोलते हो, इतना भी तो बकलोल आदमी नहीं है हम जितना तुम सोच रहे हो। चलो ये कितना आएगा, हाँ हो सकता है कहीं गुणा भाग में कभी कभी मिस्टेक, लेकिन ऐसा नहीं हमेशा। आठ बटा अड़तालीस कटेगा, अच्छा आठ छंग अड़तालीस, हाँ ठीक है कटेगा, फिर भी वही आएगा, कोई मतलब नहीं है जो आप बता रहे हैं। आठ छंग अड़तालीस ठीक है आपका कहने का मतलब, लेकिन वो फिर वही बनता, ठीक है, वो उतना ही आता। हमने अगर इसको चार से काटा तो क्या बुरा है, रुको फिर कहाँ से, एक मिनट रुकिए। मैंने चार से डिवाइड किया, चार दूना आठ, चार तीन बारह, तब भी ठीक है, वही बात हुई, कुछ अलग नहीं आएगा। अगर इसको काटेंगे आठ इक्कम आठ, आठ छंग अड़तालीस, तो ऊपर तो चार बचा था ना, वो फिर डिवाइड होता, वो वही आता, उससे कोई मतलब नहीं। हमने दो बार में डिवाइड किया छोटा छोटा करके, ठीक है।
सीधा सीधा भी डिवाइड हो जाता जो आप लोग कह रहे हो, लेकिन मैंने वैसा नहीं किया तो कुछ गलत नहीं है वो। चलो थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन थ्री जा, ठीक है, सात एकम सात, ये सात छंग बयालीस, ठीक है। हम्म, तीन अठे चौबीस, तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, ये अड़तीस एकम अड़तीस, अड़तीस तिहाइयाँ। अब फाइनल में one upon one, one three and six three आया, ये टू वन हो जाएगा, दो बटा तीन आंसर आएगा। कितना? दो बटा तीन ना। हम्म, सुजल कह रहा है स्कूल में मारते हैं ऐसा करने पर। भाई देखो, अलग-अलग टीचर के अपने अलग-अलग विचार हो सकते हैं। देखो जो तुम लोग का कहना है मैं वो भी अभी यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। आइए जिन लोगों के विचार हैं हम उसको भी दिखाते हैं, समझना, ठीक है। यही चीज मैं यहाँ करके दिखा रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फिर मैं दिखाता हूँ। हमारा ये कहना है कि आंसर वही आएगा। क्लास का टाइम ओवर हो रहा है फिलहाल, DELED की क्लास चलेगी रात के दस बजकर पंद्रह मिनट से, सेकंड सेमेस्टर दस पंद्रह से चलेगी, ठीक है। लो तुम्हें दिखा देता हूं, देखो इधर, ये बारह बटा पैंतीस, सात नौ और ये आठ अड़तालीस, आठ एकम आठ, आठ छंग अड़तालीस, इनका ये कहना है ना। चलो छः कम छः, छः दूना बारह, सात एकम सात, सात पचे पैंतीस, बताओ कितना आया, दो बटा पाँच। ये अभी और डिवाइड हो सकता है, आप ये कहना चाहते हो क्या? हम्म, अभी और डिवाइड होगा, ये अभी और डिवाइड होगा, ये ये और डिवाइड होगा, तो दो बटा पाँच और ये एक बटा नौ और ये एक बटा एक, तो ये दो बटा पैंतालीस आएगा। ये अभी सात से और डिवाइड होगा, ये भी आ जाएगा उतना ही। सात से डिवाइड करो, सात दूना चौदह, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, ये भी वही आएगा। ये गलत नहीं था, बल्कि पूरा नहीं था एक प्रकार से, इसे और हल किया जा सकता था, ठीक है। डाउट क्लियर हुआ ना? ये गलत नहीं था जो मैंने किया था, सब सही था, बस इसको हमने कुछ एक और स्टेप ले जा सकते थे, नहीं ले गए थे, इतना ही था। क्योंकि हम आपको अभी सिखा रहे हैं शुरू से, इसलिए बहुत ज्यादा डीपली नहीं जा रहे हैं कहीं।
हम आपको अभी मोटा मोटा बता रहे हैं कि आप कैसे उनको हल करेंगे, तरीका बता रहे हैं, गलत कहीं कुछ नहीं है। चलो भैया, तो ये बताओ, अच्छा एक छोटा सा अगर दूसरा मैं सवाल पूछ लूं, आपकी इजाजत हो तो, कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या जानते हो क्या होती है? बताइए, टॉपिक पे हम चल ही रहे हैं फिलहाल। अगर आपको ganit में कुछ भी नहीं आता है, आप ये समझ लो कि अगर आपको math में एकदम कुछ नहीं आता, शून्य बटा सन्नाटा है ये, अगर आपको सिर्फ यही आता है तब भी हम आपको ganit सिखाएंगे यहां से, बिल्कुल शून्य से, कोई हार मानने की बात नहीं है। PVR study सपोर्ट जी, आप पहले ये बताओ कितना दिन आप अनुपस्थित रहे? मिस्टर रोहित विश्वकर्मा, आप कमेंट मॉडरेटर वाला काम कर नहीं रहे, पिछले काफी दिन से काफी अच्छी लापरवाही कर रहे हैं। खुशी कुमारी, सुजल प्रजापति, अंजलि राव, आंचल सोनकर, बहुत से बच्चे जुड़े हैं, उनका नाम बोलेंगे बाद में, पहले थोड़ा पढ़ाई हो जाए। मैंने जो सवाल पूछा था उसका सही जवाब होगा, सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या होती है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो दो है। क्या है? दो। भिन्न का भाग। इसकी अच्छी जानकारी के लिए इनके पीछे के पार्ट जरूर देखें। सबसे पहले पहला भिन्न लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, ऐसे ही बिल्कुल बिना किसी चेंज के, इज्जत के साथ। भाग का चिन्ह हटाएंगे, गुणा का लगाएंगे और ये भिन्न पलट देंगे। जो ऊपर नंबर है वो नीचे आ जाएगा और जो नीचे नंबर था वो ऊपर चला जाएगा, यानी खोपड़ी नीचे पैर ऊपर कर देंगे बस। अब इनको सरल करेंगे। देखिए कोई ऐसा संख्या बताओ जिससे ये डिवाइड हो जाए। जैसे देखिए उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, मतलब एक अंश लेंगे एक हर, ठीक है, एक अंश एक हर से डिवाइड हो जाएगा। चाहे ये सीधा सीधा हो जाए तब भी ठीक है, ऐसे हो जाए तब भी ठीक है। सीधा सीधा भी होता दो से ये उन्नीस आता, ये इक्कीस आता, लेकिन वो फिर डिवाइड होता, इसलिए मैंने ऐसे कर दिया। इक्कीस एकम इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस। अब देखो इधर दो बटा दो बच रहा है, इधर वन अपान वन, ये दो बटा दो भी डिवाइड हो जाएगा। कुल मिला के सब वन बचेगा और फाइनल में इसको हम लिख सकते हैं वन अपान वन, यानी अंततः हम इसे सिर्फ एक बोल सकते हैं। इसमें कोई परेशानी ना किसी को। अच्छा समझ में आ रहा है? थोड़ा मुझे रुक रुक के बोलना चाहिए ना, क्या कहना आप लोग का, लगातार बोलता हूं ना बिना रुके। चलो लिख लो।
अगला क्वेश्चन, सबसे पहले दी गई जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसको पूरी इज्जत के साथ लिख लेंगे, फिर गुणा का चिन्ह लगा देंगे, भाग वाला हटा देंगे और ये भिन्न पलट जाएगी, तो 120 ऊपर चला जाएगा, 108 नीचे चला आएगा। हम्म ठीक, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब इनको सरल कर देंगे। देखिए हम ऐसे ऐसे सरल करेंगे तो ज़्यादा आसानी से हो जाता है, नीचे ऊपर भी इनको सरल कर सकते हो अगर चाहो तो। चलो वैसे पहले कर देता हूँ, देखो नहीं ऐसे काय करूँ मैं, 30 से इसको करो, 30 से कम 30, 30 चौका 120। डिवाइड होने वाली नंबर में एक हर हो एक अंश हो, बस। कभी भी हर से हर या अंश से अंश डिवाइड नहीं होगा अगर बीच में गुणा का चिन्ह लगा है। ठीक है, अगर बीच में गुणा का चिन्ह है तो कभी भी हर से हर या अंश से अंश नहीं कटेगा, एक अंश एक हर होना चाहिए। ठीक, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस चौका सत्ताईस चौका एक सौ आठ होता है ना, होता है। देखो ये फोर एक अंश में एक हर में ये डिवाइड हो जाएगा, सब डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन आएगा। आप एक बटा एक भी बोल सकते हो। हर्षित मिश्रा समझ में आ रहा है? महबूबी बेगम, अक्षय, अन्नू सिंह, नीलू पांडे, चलें आगे। बढ़िया, छाप लो भैया फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। ले लिया? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान। पता है मेरी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि अगर मैं फाइल बना लेता हूं इसका स्लाइड तो वो पीडीएफ में सेव होती थी, बाद में मिटता नहीं था जो कुछ लिख दिए। अब एक मेरे को अच्छा आइडिया सूझा है, इस पैनल में सारी खूबियां हैं, इतना पैसा लगा है, इसमें कच्ची फाइल भी सेव हो जाती है, जैसे उसमें वर्ड फाइल में होता है डॉक्यूमेंट फाइल, फिर उसको मिटाओ तोड़ो मरोड़ो कुछ भी करो। कल मुझे ये आइडिया समझ में आया डेढ़ साल बाद, और अब ये कली वाली फाइल है जो मैंने कल बनाया था, आज देखो चल रहा है अच्छा से। तो अभ्यास जरूरी होता है किसी भी क्षेत्र में हो। <coughs> सबसे पहला भिन्न लिख लेंगे पूरी इज्जत के साथ, इसको उतनी इज्जत के साथ उतारेंगे जितनी इज्जत दुल्हे को, भैया दुल्हे को पहली बार ससुराल में मिलती है, समझ गए? चलो तो पूरी इज्जत के साथ मैंने इसको लिख लिया। अब गुणा का चिन्ह लगा देंगे भाग की जगह पे, इसको पलट देंगे, साठ ऊपर इकहत्तर नीचे।
ये भिन्न ऑलरेडी मैंने आसान बना के लिखा था, इसलिए एक कट पिट जा रहा, वन आ जा रहा है, समझ रहे हो ना। बाकी हर जगह ऐसा नहीं होता है, लेकिन हम आपको अभी सिखा रहे हैं, शुरुआत है तो इसलिए थोड़ा आसान बनाया गया है। PVR study सपोर्ट, मेरी आवाज़ सुन रहे हो आप? नहीं सुनते नहीं, मुझे लगता है आप सिर्फ देखते हो बस, आवाज़ बंद करके ना। आप ईमेल पे कांटेक्ट करिएगा कि आप गायब काहे को थे इतना दिन तक। ये साठ पे डिवाइड हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस, और ये इकहत्तर दूना और इकहत्तर एक कम, सही है। अब दो से दो भी डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन अपान वन आएगा, इसे आप वन लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? वन। आगे बढ़े, चलो भाई, और किसी को कोई दिक्कत? भाई इन सपोर्ट वालों को भी हमें खबर लगानी पड़ती है ना, नहीं ये लोग गायब हो जाते हैं तो काम कहाँ चलेगा यार। सब में वैसे आ जा रहा है क्या? आओ चलो इसमें सबसे पहले वो फ्रैक्शन लिख लेंगे, बहत्तर ऐसे गुणा का चिन्ह लगा के इसको हल करो, कितना आएगा? <coughs> कितना आएगा जरा हल करके बताओ, मुझे भी काम करवाते हैं, कमेंट करवा रहे हैं मुझसे। अंकित कुमार जी राम राम, ठीक ठाक है ना, बढ़िया है। चलो ये पलट जाएगा, भिन्न गुणा लगेगा, इसे हल करो कितना आएगा, हो जाएगा। चलो अब ये थर्टी टू से क्या होगा, डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा? देखो छह बार जाएगा क्या, छह दूना बारह, छह बार जाएगा, थर्टी टू वन जा, थर्टी टू सिक्स जा, क्योंकि बत्तीस छक्का, छह दूना बारह, हाफिल एक, छह त्रिक अठारह, उन्नीस, ठीक है, ओके। अब ये सेवेंटी टू से डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा जरा देखो, चार दूना आठ, चार सते अट्ठाईस, चार चार बार जाएगा। यानी फाइनल में आपको जो मिल रहा है चार बटे छः, दो बटा तीन आएगा फाइनल, लिख लो। <coughs> कोई परेशानी ना किसी को, लिख लीजिए फटाफट। अर्चना यादव समझ में आ रहा है? देखो कोई देर नहीं करेगा, मैं बार बार बोलता हूं, ये क्लास का रिकॉर्डिंग वीडियो नहीं मिलेगा बाद में, और सारा वीडियो नहीं मिलेगा। डेली क्लास के लिए PVR Study को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करें, बाकी व्हाट्सएप चैनल पे फॉलो कर लें, ठीक है। व्हाट्सएप पर भी चैनल है, मैसेज करना, लिंक मिल जाएगा। और एक चीज और, अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे, ऐसे अनदेखा कर देंगे तो रोज बोलता है, कोई मतलब नहीं। तो आपको क्लास मिले या ना मिले हमसे कोई मतलब नहीं, ठीक है। यूट्यूब पर हम फ्री पढ़ा रहे हैं, तो आपको मेरे दिए गए जो सुझाव हैं उनको पालन करना होगा। टेलीग्राम पे हम रोज लिंक भेजते हैं, मान लो किसी दिन क्लास आधा घंटा लेट हो गई तो हम बता देते हैं आज लेट है। अगर नहीं ज्वाइन किए रहोगे तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, परेशान रहोगे, खोजते रहोगे, ठीक है। हो सकता है किसी दिन क्लास का टाइम बदल दिया तो टेलीग्राम पे रहोगे तो मिलेगा, पीडीएफ वगैरह भी टेलीग्राम पे मिलता है, तो इसलिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करना होता है। इसमें देखिए एक से अधिक भिन्न है, तीन भिन्न है, कैसे करेंगे? हम्म <coughs> चले आगे, बढ़िया, चलो भाई ठीक है, गुड। आइए सबसे पहले जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसे लिख लेंगे पूरी ईमानदारी के साथ, सोलह बटा सत्रह, फिर गुणा का चिन्ह लगाएंगे, फिर इक्यावन बटा अड़तालीस, यानी भाग का चिन्ह हटा के इस भिन्न को पलट देते हैं, ठीक है। अब ये काम हम इधर भी कर सकते हैं, बट अभी हम पहले बार में इसको नहीं करेंगे। क्यों, क्या कहना आपका? हम इसको भी कर देंगे, गुणा लगाएंगे, इसको पांच बटा दो कर देंगे। अब इनको डिवाइड कर लीजिए, सोलह तिया अड़तालीस, सत्रह तिया इक्यावन, ये एक बटा एक बचेगा, इधर ये खत्म हो जाएगा, कोई मतलब नहीं। ये तीन बटा तीन और ये पांच बटा दो, ये भी आपस में डिवाइड हो जाएंगे। फाइनल में आपका पांच बटा दो उत्तर आएगा।
लिख लो भैया, लिख लो, छाप लो, कोई दिक्कत ना किसी को नहीं, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, इसे प्यार से देखो और समझो। अब मुझे बताओ कितना आएगा। चलो इसको आप लोग हल करके मुझे बताओगे कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट। चलो भाई कितना आएगा, बहुत जल्दी हल करें और सभी आंसर देंगे। जिनको लग रहा है कि वो नहीं कर पाएंगे वो कमेंट में नो लिख के कमेंट करेंगे, एन ओ नो। और इसके सारे भाग देखना बहुत जरूरी है। अगर आप सारे पार्ट नहीं देख रहे हैं तो आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। रूबी यादव समझ में आ रहा है? अनु सिंह राज, खुशी कुमारी, ए के संदीप, प्रिया शुक्ला, सुजल प्रजापति, सोना, नीरज कुमार। चलो बहुत अच्छा, कितने लोग बता लिए आंसर? सबसे पहला कोई आंसर दिया है Pankaj Vishwakarma, very good. Shweta Singh, Disha, चलो भाई बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। चलो ठीक है, बहुत अच्छा। मैंने एक सवाल पूछा है सिंपल सा, इसका आंसर आपको देना है, ये होमवर्क टाइप का नहीं है, तुरंत करना है इसको। गीता वर्मा ये बताओ मुझे, अंजलि राव, कि मैंने इतना सिखाया, आप लास्ट में कह रहे हैं कि हमें नहीं आ रहा, क्यों? हम्म, ये तो धोखा है ना, बेईमानी है ना ये। अच्छा कर लो धोखा भैया। देखो इधर, सबसे पहले इसको लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, अड़तीस बटा तिरसठ, गुणा का चिन्ह लगाएंगे, ये पलट जाएगा, ठीक है। देखिए ये एक दूसरे के मतलब टेबल में आते हैं, थर्टी एट वन जा थर्टी एट, और चूंकि मैंने बनाया इसलिए मुझे पता है, ठीक है। पाँच अठे चालीस, पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस, पांच बार जाएगा। अड़तीस पंचे एक सौ नब्बे होता है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं पहाड़ा वहाड़ा याद कर लो, कैलकुलेशन करो खूब सारा। तिरसठ एकम तिरसठ, और तिरसठ तियैया होता है बबुआ भैया, तिरसठ तियैया एक सौ नवासी, यानी फाइनल में वन अपान वन, इसका कोई मतलब नहीं है, तीन बटा पांच बचेगा। इसमें कोनो आंसर दिया था क्या? सामने से मैं हट जाता हूं जिससे आपको पूरा बोर्ड दिखाई पड़े।
दिख रहा है पूरा? बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को। सभी साथी जोरदार क्लास को लाइक शेयर करें बहुत जल्दी। लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है डेली। अगर आप नए जुड़े हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें, जुड़ जाएं साढ़े पांच लाख से अधिक छात्रों के परिवार में और सीखें ganit बिल्कुल जीरो से। एक नजर मैं आपको दिखाऊं कल क्या पढ़ाया था। देखो पहली नजर देखो, पहली नजर में मुझे ना देखो, क्लास देखो। कल ये पढ़ाया गया था, ये ये कल पढ़ाया गया था, कल ये पढ़ाया था, हल करवाया था सब कल। ये तो मैं बिना हल दिखा रहा हूं क्वेश्चन, बस आधा मिनट दिखाऊंगा कल क्या पढ़ाया था, वही दिखा रहा हूं। कल यही पढ़ाया गया था, यही पढ़ाया गया था कल, सब पढ़ाया था। कल भिन्न का घटाना पढ़ाया था और भिन्न का गुणा पढ़ाया था। कितने लोग आए थे कल ईमानदारी से हाँ बताओ? यस। देखो ये भागम भाग कुछ नहीं होता है कि भैया रील नहीं है कि आ गए यूट्यूब पे मिल गए धोखे से और हम ऐसे खिसका खिसका के बस देख लिए ganit सीख गए, ऐसा नहीं। रील नहीं है, टाइम देना पड़ेगा। एक झोपड़ी बनाने में एक दिन लगता है, एक महल बनाने में एक जिंदगी लग जाती है। तो तुम्हें क्या लगता है कि अगर ganit अच्छे से सीखना है तो हम बीस सेकंड में सीख जाएंगे? बीस दिन लगेंगे, बीस दिन। ये सब कल पढ़ाया था। तो आज आपको पढ़ना है भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ने हैं? भिन्न के प्रकार, टाइप ऑफ फ्रैक्शन। इसको मैं सेव कर देता हूं। <clears throat> ये पीडीएफ तैयार हो जाएगा, इसको अब मैं हटाऊंगा, ठीक है। अब पढ़ेंगे भिन्न के प्रकार। भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग खत्म हो गया। एक छोटा सा मैं सवाल करूं, जिनको लग रहा है कि मुझे math आती है तो वो मुझे बताएं कि एक आयत है रेक्टेंगल, उसका पहला एक एंगल नब्बे अंश दिया है, तो मुझे ये बताओ बाकी तीसरा कोण कितने अंश का होगा? बहुत छोटा सा सवाल है जनाब, कक्षा पांच का। एक आयत है जिसका एक कोण नब्बे है तो उसका तीसरा कोण कितने अंश का होगा? मैं इसमें कुछ फोटो इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप जो है उसका आंसर बताओ। बताइए, मैं कुछ यहाँ इमेज इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप बताइए। <coughs> कुछ ओरल क्वेश्चन मैं पूछूंगा, दो मिनट, तब तक मैं फोटो लगा लूं इसमें, फिर मैं इसको पढ़ाऊंगा, ठीक है? अच्छा, बहुत अच्छा। उसका जो दूसरा कोण है वो नब्बे अंश का होगा। दूसरा, तीसरा, चौथा सब नब्बे नब्बे के होंगे, क्योंकि कोई भी जो आयत होता है उसके प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे के होते हैं।
ठीक है, ओके, वेरी गुड। ओहो भाई आधा मिनट देना यार, ये सब डिस्टर्ब हो जा रहा है इस चक्कर में। पहले तो इसको लगाना नहीं था, रुको एक मिनट, एक दूसरा सवाल बताओ तब तक, मेरा बात तो सुन रहे हो ना, दूसरा सवाल बताओ। ये बताइए कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होती है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, सौरभ गलत है आपका, बहुत अच्छा। सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या है वन है, वन। एक दूसरा सवाल बताइए, एक दूसरा सवाल ये बताइए कि क्या सभी परिमेय संख्याएं, क्या सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं, हाँ या नहीं? क्या सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं? जब तक आप लोग बताओ तब तक मैं ये फोटो लगा लेता हूं, फिर मैं इसको पढ़ाता हूं हिंदी में। इंग्लिश में देखने में अच्छा लगता है, समझ में भले ना आए लेकिन अच्छा लगता है। हाँ या नहीं जवाब दीजिए। अच्छा बढ़िया है, ठीक है। ये बताइए कि संख्या बारह का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? मल्टीपल। संख्या बारह का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? जो मैंने अभी सवाल पूछा था कि सभी परिमेय संख्याएं अभाज्य होती हैं, गलत है, क्योंकि परिमेय संख्याएं जो होती हैं वो भाज्य अभाज्य कुछ भी हो सकती हैं। सही बोल रहा हूं ना, मेरा दिमाग इधर है, नहीं तो कहो कि यहाँ उल्टा बोल दिया। इसको भी सीरियल से ही लगाना है। बारह का सबसे बड़ा जो गुणज है वो क्या होगा? अनंत होगा। किसी भी संख्या का लार्जेस्ट मल्टीपल जो है वो नहीं बताया जा सकता है।
किसी भी संख्या का जो गुणज है वो अनंत मतलब हो सकता है, बड़े से बड़ा, डिफाइन नहीं किया जा सकता, छोटे से छोटा तो होता है। अच्छा ठीक है, संख्या बारह का सबसे छोटा गुणज क्या होगा बताइए? ये सब पढ़ाया जा चुका है। देखिए ये मैं लगा रहा था और मेरा लग भी गया है फिलहाल, और <coughs> कुछ लोग निपट लिए, कुछ लोग भाग लिए। अच्छी बात है, कोनो बात नहीं है, जायदा जेका पढ़ेगा पढ़बे करे, जेकरे गरज हुए, है ना। ये क्लास सिर्फ लाइव देख सकते हैं, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, कभी भी नहीं मिलेगा। आइए अब बात करते हैं type of fraction with example, भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ेंगे? भिन्न के प्रकार। लिखा गया है अंग्रेजी में, हम बताएंगे हिंदी में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मीरा गुप्ता समझ में आ रहा कुछ थोड़ा बहुत? खुशी कह रही हमें सब आता है, क्वेश्चन नहीं बता पाती है, कोठी आता सब है, यही तो दिक्कत है। हम्म? अच्छा को ब्लॉक करो, बहुत बात कर रहा है ये। श्वेता पटेल आप भी जाओ इनके साथ, भागो चलो। भिन्न मेन मेन जो होते हैं, देखिए टाइप में टाइप निकलते हैं, बहुत होते हैं, मेन मेन जो होते हैं वो यही होते हैं जो आपको दिख रहे हैं छह सात प्रकार के, ठीक है। मुख्यतः ये होते हैं, यही इतना होते हैं, मान लो छह प्रकार के, ठीक है। भिन्न क्या होते हैं वो मैं आपको बता चुका हूं, इनको हिंदी में बता देता हूं। पहला जो होता है इसको बोलते हैं इकाई भिन्न। क्या बोलते हैं? अबे रुक जा रे दादा, इकाई भिन्न। प्रॉपर को बोलते हैं उचित भिन्न, उचित या सम भिन्न, ठीक है। अनुचित भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इसे विषम भिन्न भी बोलते हैं, है ना। देखो सम विषम भिन्न अलग होती है, समान असमान भिन्न अलग होती है। मिक्स्ड फ्रैक्शन यानी मिश्रित भिन्न, मिश्रित भिन्न। लाइक फ्रैक्शन मतलब समान भिन्न, अनलाइक फ्रैक्शन मतलब असमान भिन्न, इक्वेलिएंट मतलब समतुल्य भिन्न। जिनको ganit सीखना है सिर्फ वही यहाँ दिमाग पकाएंगे, बाकी नहीं रुकने वाले हैं, क्योंकि मजा नहीं आएगी बहुत ज्यादा। अब <coughs> मोनिका वर्मा कल से चलेगा, एप्लीकेशन वाली कुछ बैच नहीं चल रही, कल से चलेगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलो भाई, यूनिट फ्रैक्शन क्या होता है, जिसे बोलते हैं इकाई भिन्न। साथ ही मेरे इकाई भिन्न क्या होती है पता है आपको? इकाई भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिनका अंश वन होता है, जिनका अंश वन होता है, बाकी हर में कुछ भी हो सकता है, यानी वन अपान यक्स के रूप में होता है, वन अपान यक्स के रूप में, जहां यक्स कोई भी नंबर हो सकता है, नेचुरल नंबर। ठीक है, जहां यक्स क्या होता है, कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है, x belongs to natural number, इसे बोलते हैं बिलोंग्स टू, हिंदी में बोलते हैं सदस्य है, यानी यक्स जो है नेचुरल नंबर का सदस्य है प्राकृतिक संख्या की, और प्राकृतिक संख्या वन से शुरू होती है। ठीक है, जीरो नहीं हो सकती, यहां पे ये भी लिख सकते हो तुम, जहां x does not equal zero. For example, उदाहरण के तौर पर जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया एक बटा तीन, एक बटा पांच, एक बटा नौ, एक बटा इक्कीस, मतलब कुछ भी, लेकिन अंश वन रहना चाहिए बस। थोड़ा बहुत बात कर लेने दिया करिए कभी कभी। प्रॉपर फ्रैक्शन कितने लोगों को पता है? हिंदी में बता रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं, अंग्रेजी लिखने में गरियाओ मत भैया, कुछ वर्ड इसमें इंग्लिश के जरूरी हैं आना। हम्म, चलो देखो, प्रॉपर फ्रैक्शन इसे उचित या क्या बोलते हैं, उचित या समभिन्न, इसी को समभिन्न बोलते हैं ना। हम्म, ऐसी भिन्न जिसका अंश छोटा हो, यानी नुमरेटर, नुमरेटर का हो छोटा हो और डेनोमिनेटर बड़ा हो, ठीक है। नुमरेटर को क्या बोलते हैं? देखो मुफ्त में इंग्लिश के स्पेलिंग लिखी है, इंग्लिश वाले में ही फायदा होता है, नहीं तो इंग्लिश का स्पेलिंग लड़बड़ाई जात हमारा उबे नहीं करत। हम्म, ऐसे रहता सही रहता है इंग्लिश वाले में। देखिए यहाँ पे कुछ चीजें लिखा है, अगर मैं पढ़ूं तो थोड़ा आपके लिए उचित नहीं लगेगा, इसलिए पढ़ नहीं रहा हूं, सीधा सीधा समझ लो बस। जैसे तीन बटा सात, नौ बटा ग्यारह, इक्कीस बटा तेईस, यानी ऊपर की गिनती हमेशा छोटी रहेगी, नीचे की गिनती बड़ी रहेगी, उसे उचित या समभिन्न बोलते हैं। बस यही पहचान है। मतलब, मतलब का तो का सब मतलब तो बताए दें, मतलब अंश इज लेस देन हर, यानी अंश छोटका रहेगा हर बड़ा रहेगा, बस खत्म। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है? ये कौन सी बीमारी का नाम है? अनुचित या विषम भिन्न। ये क्या होता है? बिल्कुल जस्ट उसका उल्टा होता है। जस्ट उसका उल्टा होने का ये मतलब है, क्या मतलब है पता है तो का? अंश बड़ा नहीं छोटा होगा, हाँ बड़ा होगा, हर छोटा होगा, बस ऐसे ही। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर यहां पर अगर मैंने लिख दिया सात, अंश बड़ा रहेगा, ये बारह, दस, तेईस, उन्नीस, ऐसे। जिनको ganit नहीं आती उन्हीं के लिए क्लास है, मैं बार बार बोलता हूं, हजार बार बोलता हूं। तो अगर आप भी उसी बीमारी के मारे हैं तो बहुत अच्छी जगह जुड़े हैं, लेकिन इस क्लास का रिकॉर्डेड लाइव बा-, मतलब बाद में वीडियो नहीं मिलेगा, ये बात याद रखें। अगर आप live class में नहीं आएंगे तो रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। सभी जान रहे हो कि नहीं इस बात को? जान रहे हो तो एक बार कमेंट में हाँ लिखेंगे सभी, यस। मेरी ये बात अगर आपको पता थी तो कमेंट में एक बार यस लिखेंगे। अच्छा लगता है कि आप लोग मेरा सुन रहे हो कम से कम, मुझे ये सुन के थोड़ा अच्छी फीलिंग आती है कि हाँ जो मैं बोल रहा हूँ सुन तो रहे हो कम से कम। चलिए थोड़ा देर रुक जाते हैं तो थोड़ा सांस ले लेते हैं लोग। लाइक फ्रैक्शन क्या होता है सबको पता है ना, तो डेली लाइव आया करो, बस यही कहना चाहते थे।
तो लाइक फ्रैक्शन ये क्या होता है, क्या होता है ये? Like fraction are fraction that have the same denominator and different numerator, जिसे बोलते हैं भाईवा का बोलते हैं इसे, ये रुकना, समान भिन्न का बोलते हैं, समान या सजातीय भिन्न, समान या सजातीय भिन्न, मतलब अपनी जाति बिरादरी के लोग हैं ये आपस में। देखो कैसे, <clears throat> जैसे तीन बटा नौ, छह बटा नौ, इक्कीस बटा नौ, तैंतीस बटा नौ, अट्ठानवे बटा नौ, उन्नीस बटा नौ, का समझा? देखो इनमें एक चीज है, सभी के जो हर हैं वो बराबर हैं, सभी के हर बराबर हैं, बस यही क्या होते हैं, सजातीय भिन्न होते हैं। इन्हें आसानी से आपस में जोड़ा घटाया जा सकता है। अगला है अनलाइक फ्रैक्शन। अनलाइक फ्रैक्शन देखो, प्रिंसी समझ में आ रहा है, शिल्पी चौहान, नेहा यादव, पार्वती मांझी। ये वीडियो भी लाइव के बाद नहीं मिलेगा आज, इसको मैं तुरंत डिलीट करवाऊंगा आज, पहले पढ़ाने तो दो। असमान भिन्न या विजातीय भिन्न, <coughs> विजातीय भिन्न ये क्या होता है? मैं पूरा टाइम देता हूं क्लास में, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसका पीडीएफ भी दे देता हूं ना, आज मैं सारा पीडीएफ भेज दूंगा पिछले पंद्रह दिन का। टेलीग्राम पे जो ये पढ़ाया जा रहा है सब पीडीएफ में मिल जाएगा, जो यहाँ लिखा है ये पूरा। लिखना नहीं तुम्हें, कुछ नहीं करना है, राजा बाबू जैसे बैठना है बस। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, unlike fraction have different denominator, the denominator of fraction have various value in the case, as a result unlike fraction are defined as fraction with the same numerator but different denominator. क्या समझा? मतलब ये कहने का है कि इनके जो न्यूमरेटर हैं वो सेम हो सकते हैं। ए भाई रुक गा करे दादा। हम्म।
रुक गरान का भैया। देखो जैसे तीन बटा आठ, छः बटा आठ, मतलब इनका कहने का ये है कि आपका जो अंश है वो सेम हो सकता है बट हर सेम नहीं होगा ऐसे, ठीक है। कुछ भी जो भी आप जान लो अनलाइक फ्रैक्शन में, ठीक है। ये अलग अलग भी हो सकते हैं, मतलब कुछ भी हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट, उनका कोई मैचिंग ना हो, ठीक है। अंश कहीं कहीं अगर सेम हो भी गया तो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और ये अलग अलग भी हो सकता है, ऐसे कुछ भी हो सकता है। अनलाइक मतलब असमान भिन्न। मैं मुंह से तो हिंदी बोल रहा हूं ना मिस्टर, क्या नाम है आपका, अनुज कुमार। समझा तो हिंदी में रहा हूं ना, थोड़ा बहुत अंग्रेजी जानना जरूरी है, ये हमारे देश का दुर्भाग्य है, इसलिए बताएं काहे लिए। चाइना देखो अपने यहाँ की भाषा में सब कुछ करता है, वहाँ के न्यूज समाचार, कोई सरकारी कामकाज सब चाइना भाषा में होते हैं, जिसे दूसरा देश आसानी से कोई नहीं पढ़ सकता है। हा? हमारा एकमात्र ऐसा देश है जहां पर दूसरे देश की हर चीज लागू है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग पढ़ाई लिखाई, स्वास्थ्य व्यवस्था से ज़्यादा जाति धर्म की राजनीति करते हैं। हमारे देश के राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री तक देश की कोई भी महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन होता है तो अमेरिकी ट्विटर पे जाके ट्वीट करते हैं, अपने देश का कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग, हमारे यहाँ की सोच है कि सबको सरकारी नौकरी चाहिए, भले चपरासी क्यों ना हो। और सरकारी नौकरी इसलिए चाहिए क्योंकि ऊपर की कमाई है, रुतबा है और नाम है। शादी विवाह अच्छी जगह हो जाती है, दहेज लेने वालों को दहेज मिलता है, देने वालों को देने में अच्छा लगता है ना। बहुत सारी बातें करेंगे तो लंबी हो जाएंगी, लेकिन आ जाती है बीच में तो करना पड़ता है, ठीक है। बाकी कोई भी देश देखो, जापान देखो, वहाँ की जापानी लैंग्वेज है, रूस की रूसियन लैंग्वेज है। इंग्लिश आनी चाहिए लेकिन बाय डिफॉल्ट हर जगह इंग्लिश नहीं थोपनी चाहिए, लेकिन फिर भी अपने यहाँ ऐसा ही है। समझ रहे हो कि नहीं? और और क्या, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जाने रहो बस, ये ना रहे कि आपको नहीं पता है। हम्म इक्वालियंट फ्रैक्शन जिन्हें बोलते हैं समतुल्य भिन्न, समतुल्य भिन्न।
ये भिन्न आपस में कुछ नहीं होती है, ये किसी दूसरे पर डिपेंड होती है, ठीक है, अपने में खुद में कुछ नहीं होती है। जैसे देखिए, अगर हम कहें कोई समतुल्य भिन्न लिखो तो आप ऐसे कुछ नहीं बता सकते हो, किसी भिन्न की समतुल्य भिन्न हो सकती है, ठीक है। जैसे कंपेयर करना, मान लीजिए हमने कहा क्या, इसकी तुलना करो, इस फोन की तुलना करो, क्या तुलना करोगे? कोनो दूसरा तो होना चाहिए ना साथ में। अब मान लीजिए मैंने ये फोन बगल में लगा दिया तो इसकी तुलना करो, इसके इसके प्राइस में काफी अंतर है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसमें जो सिक्योरिटी फीचर है इसमें बिल्कुल नहीं है, मतलब आप कंपेयर कर सकते हो। अब ये थोड़ा नया है, ये थोड़ा पुराना है, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। इसका कलर थोड़ा इधर से देखो ब्लू कलर दिख रहा है, इसका एकदम ब्लैक दिख रहा है। तो मेरा कहने का ये मतलब है इसके लिए एक और उपलब्ध मतलब उपलब्ध होना चाहिए, तब आप बता सकते हो। जैसे मान लो कि मैंने लिखा तीन बटा सात, इसका समतुल्य भिन्न बताओ, तो समतुल्य भिन्न के लिए इसको हम चार से गुणा कर सकते हैं ऊपर नीचे, तो चार तिहाई बारह, चार फतेह अट्ठाईस, यानी इसका तीन बटा सात का समतुल्य भिन्न यानी equivalent fraction twelve upon twenty eight. समझ में आया? वन अपान थ्री का समतुल्य भिन्न बताओ, इसे पांच से गुणा कर दो ऊपर नीचे, तो पांच एकम पांच, पांच तिहाई पंद्रह, यानी एक बटा तीन का समतुल्य भिन्न पांच बटा पंद्रह। समझ में आया? कोई दिक्कत ना किसी को? <coughs> अगला है मिक्स्ड मिक्स्ड फ्रैक्शन, भैया मिक्सचर वाला है। जैसे आपने देखा होगा दुकानों पे लिखा रहता है यहाँ पर शुद्ध देसी घी की मिठाइयां मिलती हैं, देखे होगे नहीं? मतलब इतना शुद्ध रहती है वहां लिखने की जरूरत पड़ती है। आजकल हवा में भी मिलावट है, पानी, दूध, तेल, सब्जी, नमक जो भी तुम खा रहे हो सब में मिलावट है, सब मिक्स्ड है, ठीक है। इंसान भी मिक्स्ड हो चुके हैं, रियल नहीं है। देखो कैसे हम तुम सब, अरे मतलब हम नहीं है, चलो देखो इधर, इसे बोलते हैं मिश्रित भिन्न। क्या बोलते हैं? अब मिश्रित भिन्न, एक लाइन में समझ लो, ज्यादा बात ना करते हुए, वैसे सीधा सीधा। मिश्रित भिन्न का होती है पता आपको? मिश्रित भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिसमें पूर्ण और अपूर्ण संख्या का मिक्सचर होता है, जैसे ये, ठीक है, ये क्या है, चाहे इनको ऐसे लिखो चाहे इनको ऐसे लिखो, दोनों का मतलब एक ही होता है। साथ ही मेरे ये होती है एक पूर्ण संख्या। क्या होती है ये? पूर्ण संख्या होती है, और ये एक अपूर्ण संख्या होती है, और दोनों साथ में मिला के जोड़ के लिखी जाती हैं, इसलिए इनको मिक्स्ड फ्रैक्शन बोलते हैं। जहां तक मुझे पता है यही होता है, ठीक है। गुड्डी यादव मेरी बात समझ में आ रही है? Thakur Rishi Chauhan, Islamic history official, Roli Awasthi, Sangeeta Yadav, Golu free fire boy, तुम्हारा नाम लास्ट बार बोला हूं बच्चा। सभी समझ गए ना पक्का? तो अब अगर एग्जाम्पल दिया जाएगा, प्रैक्टिस करवाया जाएगा, तो उम्मीद है कि आप लोग कर ले जाओगे, सभी कर ले जाओगे पक्का? बहुत अच्छा, वेरी गुड। आज पढ़ेंगे डेसिमल। क्या पढ़ेंगे? दशमलव। क्या आपको दशमलव का जोड़ घटाना गुणा भाग ये सब आता है? बताइए, जवाब दीजिए। कितने लोग बताएंगे? अब भैया देखो, देखो यहाँ पे और समझो, दशमलव का जोड़ना घटाना गुणा भाग कल की क्लास में भिन्न खत्म हो गई थी, मीन्स परसों वाली में, है ना, पिछली क्लास में। कमेंट्स आपका पढ़ेंगे, थोड़ा तसल्ली रखें। आइए, जैसे सामान्य नंबर को जोड़ते हैं वैसे इनको भी जोड़ते हैं। आ, इनको नीचे ऊपर लिख के जोड़िए या आगे पीछे करके। ये डेढ़ रुपया है, ये साढ़े तीन रुपया है। आप रुपया मान लो, रुपया इंसान हर कोई पहचानता है। साढ़े तीन में पचास पैसा जोड़ोगे चार और एक पाँच, यानी कुल मिला के ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा पाँच रुपया। लेकिन ये तरीका बहुत से बच्चे नहीं समझे, नहीं समझे ना। दूसरा तरीका देखो, पहली जो गिनती लिखी है उसको वैसे लिख लो पूरी इज्जत के साथ, दशमलव के नीचे जस्ट एक दशमलव लगा दो। अब ये वाली गिनती हमें पूरा यहाँ लानी है, तो दाहिनी साइड देखो पाँच है और दशमलव के बाईं साइड तीन है, प्लस का साइन लगाया, पाँच पाँच दस, हाफिल आया एक और तीन एक चार, बीच में दशमलव था इसको यहीं लगा दो। ये सबसे अच्छा तरीका है, दशमलव दशमलव के जस्ट सीध में उतरेगा। कुछ बच्चे ऐसे करते हैं, अगर आपने ऐसे लिख लिया, ऐसे लिख लिया, ऐसे ऐसे उल्टा पुल्टा करके ऐसे टेढ़ा मेढ़ा, तो फिर नहीं सही बनता है, ठीक है। ये थोड़ा कम समझ में आया होगा, थोड़ा सीधा है। ऐसे अगर आपने लिख लिया, ऐसे ऐसे नहीं जोड़ेंगे, सीधा सीधा में, ठीक है, जैसे यहाँ लिखा है।
ये लाइव चल रहा है, अगले दस मिनट हमारे साथ रहेंगे तो मैं सबका कमेंट भी पढ़ूँगा नाम के साथ। इसको कैसे जोड़ेंगे? सबसे पहला वाला गिनती लिख लेंगे, दशमलव के जस्ट सीधा में दशमलव, ठीक। दशमलव के दाहिनी साइड राइट साइड टू है और लेफ्ट साइड वन है, प्लस का साइन क्योंकि जोड़ना है। आठ में दो जोड़ेंगे दस का जीरो, हासिल आया एक, हासिल याद रखना है, नौ एक दस और एक ग्यारह, इसके सीधा में दशमलव। किसी को कोई दिक्कत अगर नहीं है तो आप सी वाले का जवाब दे दो फटाफट, क्या आएगा। चलो, काजल सिंह आर्या, अंजलि राव, विशाल पासवान, वीरेश कुमार, भूपेश, महबूबी बेगम, नीतू गरिमा, नीलू, अरविंद। बहुत अच्छा। सी वाले में कोई बताया? कोई इक्कीस बता रहा है, देखते हैं। 11.5 डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, डेसिमल के राइट साइड फाइव है, डेसिमल के लेफ्ट साइड में नाइन है, पाँच पाँच दस हासिल एक, नौ एक दस हासिल हो जाएगा ग्यारह, हासिल अभी भी एक बच रहा है और एक ये दो, दशमलव के जस्ट सीधा दशमलव। ठीक बा ना भैया? भैया बच्ची सब एक समझ में आएगा हो, लिख लिया। मैं बार बार बता दूं कि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करिए, नहीं तो मैं एक नया बैच फिर से लाने वाला हूं, ठीक है। क्योंकि पंद्रह सत्रह दिन क्लास चली है, इसमें आधे टॉपिक खत्म हो गए, पचास परसेंट ganit खत्म हो गई बेसिक, सिर्फ पंद्रह दिन और चल जाए पूरा बेसिक खत्म। लेकिन संख्या बनाएंगे तब आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, अब आप लोग ढील ढाल पड़ गए। देखो एक चीज बताऊं, कड़वा है लेकिन सच है, ganit सीखने का एक बार जोश सबको चढ़ता है, लेकिन धीरे धीरे ठंडा हो जाता है दस दिन बाद, और फिर कभी सीख नहीं पाते हैं। एक बार जो तड़प होनी चाहिए ना किसी भी चीज को पाने की, वो बिना पाए नहीं रुकनी चाहिए, थोड़ा धैर्य बना के रखना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं? तो बिल्कुल भी आप पचास परसेंट पा चुके हैं लक्ष्य, बस पंद्रह दिन और, पंद्रह दिन में खत्म हो जाएगा पूरा बेसिक। लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, संख्या बताती है कि अब थोड़ा सा उत्साह कम हो गया है। जहां पहले ढाई सौ डेढ़ सौ बच्चे होते थे, अब वही बच्चे सौ के लगभग आसपास ही रह जाते हैं, क्योंकि हर कोई थोड़ी सीखेगा, कोशिश तो हर कोई करता है, लोग हार जाते हैं ना। चलो वन सेवन पॉइंट फाइव डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, राइट साइड में पांच है, लेफ्ट साइड में तीन है, जोड़ देंगे। पाँच पाँच दस, हासिल आया एक, और सात में तीन दस, और हासिल एक ग्यारह, हासिल एक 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 दो।
आगे बढ़े, नेक्स्ट। समझ में आ गया, कोई दिक्कत ना किसी को? एक चीज याद रखें कि अगर आप लोग लाइक शेयर नहीं करेंगे तो हम ये क्लास कर देंगे फ्री वाली बंद, फिर सिर्फ एप्लीकेशन में, एप्लीकेशन में सात बैच चल रही है भाई, मजबूरी है, क्या करेंगे। अगर हंड्रेड प्लस भी बच्चे नहीं रहे तो हम नहीं चला पाएंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। नया बैच ले आएंगे, फिर नया बैच जैसे लाएंगे, फिर दो सौ बच्चे आएंगे, दो सौ बच्चे आएंगे, फिर से पचास बच्चे पेमेंट करेंगे, समझ रहे हो, और फिर से एक नया बैच चल जाएगा। हम्म, दो सौ बच्चे आएंगे, पचास बच्चे पेमेंट करेंगे, पाँच सौ भी जमा करेंगे तो बीस पच्चीस हजार होगा, तो क्या दिक्कत है, फ्री काहे को पढ़ाएं। और आप लोग फ्री चाहते हो तो लाइक शेयर करो फटाफट, है ना, कुछ ना कुछ करना पड़ता भाई, फ्री कुछ नहीं मिलता जिंदगी में। चलो देखो आगे, जोड़ के बताओ कितना आएगा, सेकेंड लेवल कितना आएगा, जल्दी करें कितना आएगा। अभी हम आपको सिर्फ बिल्कुल स्टार्टिंग वाला बता रहा हूं, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग वाला बता रहा हूं, फिर इसके बाद अभी आगे बढ़ेंगे। चलें आगे, सभी को समझ में आ रहा है? विशाल भिंड, कोमल त्रिपाठी, अनीसा, नंबर पे संपर्क करिए, सोनल शर्मा। चलो भाई बहुत अच्छा, कोई जवाब दिया इसमें तो उनका नाम है विशाल भिंड। और भी कुछ बच्चे बताए हैं जैसा कि सोनल और काजल, शिवम। आओ चलो सबसे पहले फर्स्ट नंबर लिख लेंगे एफ ए, डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल यानी दशमलव लगाएंगे, दशमलव के दाहिनी साइड में आठ है तो इसको एफ ए लिख देंगे। याद रहे एकदम सीधा सीधा में लिखना है, अगर इसको कंफ्यूज कर दोगे गोच गांच के तो फिर गलत हो जाएगा। जैसे आठ जीरो के ही नीचे लिखना है, अगर आपने इसको एफ ए लिख दिया तो फिर गलत, यानी वन के नीचे नहीं लिखना आपको, दशमलव से जस्ट सटा हुआ रहेगा ये एफ ए, और दशमलव के इधर साइड में सटा हुआ नौ है एफ ए, ये जोड़ना है। अगर आपने आठ को एक में जोड़ दिया तो गलत, ठीक है, एक के नीचे कुछ नहीं, जीरो लगा लो तो वन ही रहेगा, ठीक।
इधर साइड में कटा हुआ नौ है, ऐसे ये जोड़ना है। अगर आपने आठ को एक में जोड़ दिया तो गलत, कोई दिक्कत ना किसी को, नहीं जीरो लगा लो। चलो आगे देखो, अब आठ में जीरो कितना आएगा? आठ, दशमलव के नीचे दशमलव, नौ में जीरो नौ, नौ रुपया इक्यासी पैसा आया ये। <laughs> अरे भाई एक पैसा था वो, बाद वाला नौ रुपया अस्सी पैसा था, ठीक है। किसी को कोई डाउट तो बता दीजिए। देखो मैं सीधा सीधा ये कहना चाहता हूं सीधे शब्दों में कि जिनको ganit नहीं आती या ganit में कुछ नहीं आता या बहुत कम आता है, ये सिर्फ उनके लिए है। जिनको आता है वो यहां से सरपट भाग जाएं। हाँ बिल्कुल, सिर्फ कमजोर बच्चों के लिए है। हाँ अगर आप रिवीजन करना चाहते हो, आपकी इच्छा है, शौक है तो बने रहो, कोई दिक्कत हमें नहीं है। लेकिन तीन पांच करना बिल्कुल मुझे पसंद नहीं है। और जो पढ़ने वाले हैं उनका हम बिल्कुल दिल से स्वागत करते हैं, पलकों पर बिठा के रखते हैं। चलो देखो, पहला लिख लिया, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाएंगे। तुम्हें क्या लगता है बहुत आसान है? जिनको नहीं आती, जिनको नहीं आती उनका ये दर्द बिल्कुल गुप्त रोग जैसे है। उम्र ज्यादा हो जाने के बाद किसी से कह नहीं पाते हैं कि मुझे ये सब नहीं आता है। कुछ तो ऐसे भी हैं जिनके बच्चे बच्चे भी हो गए हैं, उनके बच्चे भी कर लेते हैं लेकिन वो नहीं कर पाते हैं। तो ये बहुत प्राइवेट बीमारी है, छोटी छोटी चीजें ना आना, और उसी का इलाज हम करते हैं यहाँ पे बिल्कुल गारंटी के साथ। आओ देखो, दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव के राइट साइड में देखो आप तो थ्री है और फिर टू है। अगर आप लेफ्ट साइड में देखो, बाईं साइड में जीरो है, है ना, प्लस यानी जोड़ना है बस, है ना, कितना आसान। देखो तीन और दो ये जुड़ जाएगा पांच, तीन के ऊपर कुछ नहीं है, जीरो है तो तीन ही रहेगा, दशमलव के नीचे दशमलव जीरो, यानी ये बत्तीस पैसा था, ये तीन पैसा था, सॉरी हाँ बत्तीस पैसा सही है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर पढ़ना है तो क्या पढ़ोगे इसको, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है, प्लस जीरो पॉइंट बत्तीस कभी नहीं पढ़ोगे, जीरो पॉइंट थर्टी टू नहीं, वो थर्टी टू नहीं है, जीरो पॉइंट थ्री टू ऐसे बोलेंगे। क्या पढ़ेंगे? जीरो दशमलव तीन दो। सही तरीका है पढ़ने का, जीरो दशमलव तीन दो, वो बत्तीस नहीं है, बत्तीस से बहुत छोटा है। तो आप उसे अगर ऐसा कहीं बोलते हो कि जीरो दशमलव बत्तीस लिखा है तो आप बहुत गलत बोल रहे हो। छाप लो भैया। हम्म, कुसुम यादव, हम ऐसा क्यों करते हैं कि बाद में डिलीट कर देते हैं? हम ऐसा बात बताते नहीं है, ये चुप्पे वाली बात है, बाद में बताएंगे काहे को डिलीट कर देते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि रात में आप लोग कुछ फालतू काम करें, इसलिए लाइव चलती है, आप लाइव आके पढ़ें। चलो देखो, टू पॉइंट थ्री ये पहला वाला हो गया। फिर दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, इसके राइट साइड में देखो तो तीन है और चार है, तो तीन और ये चार प्लस, ठीक है। अब डेसिमल के पहले देखो यहाँ कुछ नहीं है, जीरो है तो जीरो। अब इसके ऊपर कुछ नहीं है भाई साहब, तो जीरो लगा दो अपनी संतुष्टि के लिए, चाहे कुछ ना लगाओ। तो ये फोर का फोर है रहेगा, ये थ्री थ्री सिक्स पॉइंट के नीचे पॉइंट और ये टू, बस हो गया, कहानी खत्म। लिख लो भैया। सुमन कुमार सत्या समझ में आ रहा है? विशाल पासवान आ रहा समझ में? सोनल वर्मा आ रहा है? चलो सभी अब एक सुर में बताओ डी वाले का क्या आएगा, जल्दी कमेंट करें। प्रियंका कुमारी, के जी एफ राव यूपी। एक बार मैं फिर से रिपीट कर दूं, अब सभी साथियों से विनम्र निवेदन है क्लास को शेयर करें। अगर संख्या 100 प्लस बनी रहेगी तभी ये क्लास चल सकती है, अन्यथा सिर्फ एप्लीकेशन में चलेगी, मेरी मजबूरी होगी, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि ये बंद हो जाए। 50% खत्म हो गई, 50% और पढ़ा दें, खत्म हो जाए बेसिक। और अगर आप करोगे ना, जितने लोग जुड़े हैं उसका डबल कर देंगे, प्यार से हो जाएगा, मुश्किल नहीं है, लेकिन करो तब ना। ये कोई गंदी चीज तो है नहीं, गाली दे रहे हैं हम, कुछ गलत सिखा रहे हैं। अरे जिंदगी बनने वाली है, देश का भविष्य बनेगा इसको सीखने से। ऐसे लोग जिनको नहीं आती ganit उनके लिए ठीक ठाक है। चलो आगे बढ़े। अगर आपके घर में दो मोबाइल फोन है, लैपटॉप है, तो आप उसमें भी वीडियो प्ले करें अगर इंटरनेट की सुविधा है। आपके घर में कोई ऐसा पर्सन है जो फोन यूज नहीं करता, उसका नेट खराब हो जाता है, उसके में भी जरूर प्ले करें, चाहे देखें या में, ठीक है, चलाएं तीनों चारों में, जितना भी मोबाइल या डिवाइस हो। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके पहले अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर लें, क्योंकि यहाँ पर फ्री की सारी अपडेट जो भी क्लास के बारे में होती हैं वो आती हैं। तो आप इंस्टाग्राम पे PVR study सर्च करके और फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर हमारी अपनी पर्सनल प्रोफाइल भी है, rajkumar यादव, अगर आप सर्च करेंगे तो भी मिल सकती है, लेकिन फिलहाल आप PVR study सर्च करके फॉलो करेंगे। टेलीग्राम पे सारी क्लास का लिंक भेजा जाता है, नोटिफिकेशन आदि टेलीग्राम पे मिलता है। तो अगर टेलीग्राम पे नहीं फॉलो किए हैं, ज्वाइन किए हैं तो कर लीजिएगा। तो ये था दशमलव का जोड़ना। उम्मीद है कि छोटी छोटी चीजें आप सीख गए होंगे। अब थोड़ा सा लेवल तीन में आ जाओ। हम बिल्कुल शून्य से सिखाते हैं, चाहे किसी को लगे अच्छा या लगे बुरा, यही हमारी आदत है जिससे हम अभी यहीं रुके हैं। लेवल तीन में आ जाओ। जैसे दो, मान लो कि तेईस है, इसमें जोड़ना है जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ, तो कितना आएगा भैया? है ना कुछ अलग तरीके का, मैंने सवाल पहले से नहीं बनाया, फिर भी बताओ कितना आएगा, जवाब दो।
बी वाले में चलो आगे, थर्टी सेवन पॉइंट ना लगाओ रे दादा, ना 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 ना, जीरो पॉइंट वन बताओ इसको, जीरो पॉइंट जीरो वन। आइए मैं बताता हूँ, ठीक है, बहुत अच्छा, एक बार आप ट्राई करेंगे, नहीं आता मैं बताता हूँ। साथियों यहाँ पर देखो, इसमें दशमलव नहीं लगा, ये एक पूर्ण संख्या है यानी होल नंबर है। 23 इज होल नंबर यानी पूर्ण संख्या, बट ये पूर्ण संख्या नहीं है, ये अधूरी है, ये अधूरी है, इसको पूरी करेंगे कैसे, देखो आओ बताते हैं। कहते हैं ना गधा के साथ है गधा बनना पड़ता है, है ना। एक अच्छा एग्जाम्पल बताऊं, बहुत अच्छा समझ लो। आपने माननीय प्रधानमंत्री जी को देखा होगा, देश के वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी, अगर वो राजस्थान में रैली करते हैं तो वहां का पगड़ी बांध लेते हैं, देखे हो। पंजाब और हरियाणा जो भी वहां कुछ उधर कुछ जाते हैं तो वहां उन लोगों की जैसे भेष में जाते हैं, देखे हो कि नहीं। यूपी बिहार में आते हैं तो वहां की वेशभूषा में रहते हैं, देखे हो। यानी जहां जैसे कहते हैं ना, एक कहावत है, जैसे देखे गांव करी तो वैसे उठावे अपन भीत। तो मैंने काहे बताया ये बात, इसलिए बताया कि इसको जिसके साथ जोड़ना है ना उसमें दशमलव है, तो अब इसमें दशमलव नहीं है तो इसको इसके साथ जोड़ेंगे तभी जब इसमें भी दशमलव लगा देंगे, समझ रहे हो ना, दशमलव इसमें लगा देंगे। कैसे, जो भी नंबर है इसको ऐसे लिखेंगे और दशमलव लगा के ऐसे शून्य बढ़ा लेंगे। कितना, हमें दशमलव के बाद जितना शून्य की जरूरत है, इसमें तीन गिनती है दशमलव के बाद, तो हम तीन जीरो बढ़ा लेते हैं, चाहे जितना बढ़ा लो, मुफ्त में है, फ्री में। चलो समझो, देखो हो गया पहला। अब क्या करेंगे, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाएंगे, दशमलव के राइट साइड में आप देखो दाहिनी साइड में जीरो जीरो नौ है, तो हम लिखेंगे जीरो जीरो नौ, बस हो गया, कहानी खत्म। बाएं साइड में सिर्फ जीरो है तो जीरो, जोड़ना है जोड़ लो भैया, ये उनके लिए है जिनको कुछ नहीं आता है, उन्हीं को तो मैं सिखाता है भाई। चलो देखो, नाइन में शून्य जोड़ोगे भाई साहब नाइन रहेगा, शून्य में शून्य तो शून्य है, जीरो में किसी भी संख्या को जोड़ने पर जीरो ही आता है, जीरो में से कोई भी संख्या घटाओगे तो जीरो आएगा, जीरो को किसी संख्या से गुणा कर, सॉरी जीरो में गुणा करोगे जीरो ही आएगा। और हाँ, जीरो को किसी और संख्या में भी गुणा करोगे तब भी वो जीरो ही आएगा। यानी जो इंसान पहले से खत्म है वो किसी से मिलकर उसे कुछ नहीं कर सकता, केवल खत्म ही कर सकता है। हाँ, कुछ केस में नहीं। तो यानी ये twenty three point zero zero nine.
समझ में आया? हाँ आया समझ में? अच्छा एक बात बताओ आप लोग, एक छोटी सी बात है, आ, देखो आप लोग अभी तक क्लास शेयर नहीं किए थे, बच्चे नहीं आए, अभी शेयर किए हो ना। ये ए है और ये बी है, ये बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है? ये दोनों बराबर है, क्या कहते हो बताओ? <coughs> इनमें कोनो अंतर है कि नहीं? एक और ले लो, ए वन सिर्फ नौ है, कौन बड़ा है इनमें सब में? इनमें सब में कौन बड़ा है? ये सभी बराबर हैं। हम्म कुछ भी सोच के बताओ। चलो देखो आइए बताते हैं। चल भाई, सबसे पहला जवाब भूपेश चतुर्वेदी ने दिया है और इन्हीं के नाम के एक लोग को ब्लॉक किया गया है। लल्ला ब्लॉक कह रहे हैं बी बड़ा है। छवि सोनी, कोमल त्रिपाठी, मीरा गुप्ता, समझदार हो काफी आप लोग, इसका मतलब समझदारी पैदा हुए थे, बाद में समझदार हो गए, कोई बात नहीं, चलो बढ़िया है भैया। देखो इसमें बात क्या है ना, इसमें बात ये है कि ये दोनों तो बराबर है, सेम चीज है, ये सेम आइटम नहीं है, ये नब्बे पैसा है अगर पैसा की बात करें तो, और ये नौ रुपया है, इसका तो कोई मतलब नहीं है। अब एक बात बताओ कि जो मैंने ये बताया सभी को समझ में आया था बी ए वाला? एक बार हाँ लिख के कमेंट करेंगे अगर आया था, नहीं आया था तो ना लिखिए, बिल्कुल निसंकोच लिखिए, जो आपके दिल में आए लिखिए। आइए अब इसको जोड़ना है, इसमें दशमलव नहीं है, पहले हम इसके बाद दशमलव लगा के जीरो बढ़ा लेंगे। कितनी बार? जितनी बार अगले में दशमलव के बाद अंक है उतनी बार। दशमलव के बाद इसमें दो अंक है तो हमने दो जीरो बढ़ा लिया। दशमलव के जस्ट सीधे पे दशमलव भोंक देंगे, इसमें रख दिया, हाँ? जहां छू देंगे वहीं दशमलव। अब देखो दशमलव के दाहिनी साइड दूसरे वाले डिजिट में, ए रुकना रे, क्या है? जीरो है फिर वन है, तो जीरो जीरो और फिर वन। दशमलव के पहले देखो तो जीरो है तो सिर्फ जीरो जोड़ लो भैया, वन जीरो में जीरो दशमलव सेवन थ्री यानी सैंतीस रुपया एक पैसा। अब ये बताओ ईमानदारी से किसको नहीं समझ में आया? मैंने तो नीचे से ऊपर तक जोर लगा दिया कि आपको आ जाए।
महबूबी बेगम आया समझ में? शोभित समझ में आया? लवकुश आया? सबको आया? गुड्डी यादव, अमन सिंह, क्रिएटिव अनिक, अश्वनी, नीलू पांडे, कोमल त्रिपाठी, रिंकी चौधरी, सभी को समझ में आया? आ गया तो इसको देखो बहुत प्यार से और स्क्रीनशॉट लेके रख लो, एक एक पॉइंट पढ़ना बैठ के आराम से पढ़ना जरूर, ठीक है। क्लास का समय रात नौ बजे से नौ चालीस तक है, नौ से नौ चालीस। आगे बढ़े। हाँ, जो इस क्लास को लाइव नहीं देख सकते, जिनकी मजबूरी है, उनके पास एक तरीका है, वो इस बैच को PVR study ऐप में ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन में इसकी फी थ्री हंड्रेड से लेके टू थाउजेंड तक है, अलग अलग ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग। आप इस क्लास को टोटल फ्री पा सकते हैं। उसके लिए आपको एक फीडबैक का वीडियो बनाना है जो आप लोग कमेंट में करते हैं, जो भी आपके मन में आए हमारी क्लास के बारे में, आज तक आपने जो वीडियो देखा आपको उससे क्या लगा, क्या उम्मीद लगी, कितना परेशान थे आप math को लेकर के, वो सारे दर्द आप एक मिनट में बता सकते हैं। उसके लिए अपना मोबाइल फोन आप ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे सीधा पकड़ेंगे, ऐसे नहीं, ठीक है। शॉर्ट वीडियो बनाना है आपको ऐसे करके और अपनी बातें कहनी है ऐसे एक मिनट के अंदर, और उसको बना करके हमें व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना है। आप इस कोर्स को फ्री भी पा सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप समझ गए। आगे बढ़ें। दशमलव का घटाना पढ़ लें कि और अभी आगे? हम्म, अच्छा, और भी तो हो सकता है ना। देखिए जितना भी गहराई में इसमें जाएंगे कम नहीं है, अभी बहुत कुछ हो सकता है। देखो कैसे, लेवल तीन हुआ था, लेवल चार जोड़ना सीख रहे हैं ना, ठीक है चलो। उनतीस plus zero point zero one plus zero point zero zero तीन, इनको जोड़ो भैया, थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा, हल्का हल्का महंगा हो जाएगा पहले से, और क्या। <coughs> तिरछा होएगा ना थोड़ा सा ही। आगे बढ़े, कोनो दिक्कत ना केहू का, सीधा होएगा। आइए देखते हैं, ठीक है। इनको जोड़ना है, सबसे पहले वो नंबर लिखेंगे जो सबसे पहले है। अब इसमें यह देखेंगे कि अधिकतम मैक्सिमम दशमलव के बाद कितने अंक तक गिनती लिखी है, मतलब कितने अंक तक अधिकतम इसमें दशमलव लगा है। इसमें देखो दो अंक है दशमलव के बाद, इसमें तीन अंक है, तो हम ऐसी कंडीशन में इसमें दशमलव लगा लेंगे और तीन ही जीरो बढ़ा लेंगे। हो गया।
जिनको ganit नहीं आती, मैं फिर बोल रहा हूं, गारंटी है सिखाने की, बस थोड़ा वक्त देना, मैं आपसे सिर्फ आपकी टाइम चाहता हूं थोड़ा बस। आओ दूसरे पे आते हैं, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, इसके राइट साइड में देखो जीरो है फिर वन है, तो जीरो और वन एक एक अंक संभाल संभाल के रखना है, डिस्टर्ब नहीं होने का। अगर ये वन आपने इसके नीचे लिख दिया तो सब गलत, अगर आपने बीच में एक जीरो छोड़ के वन इसके नीचे लिख दिया सब गलत, ठीक। तो आप ऐसे ही लिखेंगे इसको, कभी भी ऐसे नहीं लिखना, नहीं तो फिर ये गलत। अब तीसरे पे आ जाओ, इधर दशमलव के नीचे फिर दशमलव, जीरो है जीरो है और तीन है, देखो जीरो जीरो तीन। अब ऐसे लंबी लाइन खींच लो, प्लस का चिन्ह लगा लो, इसे ही कहते हैं जीरो लेवल ganit। कोई नहीं पढ़ाता ऐसे, यूट्यूब पर पूरा चैलेंज है, खोज लेना, अगर कैसे कोई सिखाया होगा मुझे भेज देना, सारा कोर्स फ्री दे देंगे। एक बार खोज के देखना, अगर कोई सिखाया हो ऐसे तो बताना, पूरी गारंटी है मेरी। और कोई ऐसा चैनल पा जाना जिसमें पाँच छः लाख बच्चे जुड़े हों और वो ऐसा चीज़ सिखा रहा हो। आइए, पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। इसके क्या करेंगे, ऊपर भाई बीच में गैप है ना, इसकी गैप भरपाई के लिए आप यहाँ जीरो लगा दो, ठीक। अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो वैसे खंडार टाइप का लग रहा है, तो यहाँ भरपाई के लिए यहाँ भी शून्य रख दो, अच्छा लगेगा। यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, बराबर हो गया, मतलब डिसबैलेंस ना हो, है ना। जीरो के अलावा कोई दूसरी गिनती मत लिखना, नहीं सब सत्यानाश हो जाएगा। अब देखो तीन के ऊपर कुछ नहीं है तो तीन ही, वन का वन ही रहेगा, जीरो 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 सब तो जीरो, दशमलव के नीचे दशमलव, नाइन एंड टू।